Hello friends, welcome back with the new video. मेरा नाम है उत्कर्ष। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग एक नए एप्लीकेशन का रिव्यू करने वाले हैं। हम सबसे पहले इसके ऊपर अपना अकाउंट ओपन करेंगे और देखेंगे कितना आसान है इसके ऊपर अपना Demat Account ओपन करना। फिर इसके बाद हम इस एप्लीकेशन का नेविगेशन देखेंगे, यानी कि देखेंगे कितना आसान है हमें इसमें अपनी होल्डिंग्स को फाइंड आउट करना, ऑल ऑर्डर्स को फाइंड आउट करना। इसके अलावा वॉच लिस्ट और जो मार्केट रिलेटेड डेटा होता है, जैसे कि इंडिसेस को ट्रैक करना, वर्ल्ड के जो इंडिसेस हैं उनको ट्रैक करना, और जो मेजर हाईलाइट्स होती हैं मार्केट की, लाइव मार्केट की, उनको ट्रैक करना, ये सारी चीजें इस एप्लीकेशन के ऊपर देखना कितना आसान है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग इसके बारे में जानेंगे। इसके अलावा दोस्तों आपको बता दूं कि ये जो ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है एम स्टॉक, ये मीरे एसेट कंपनी का है। मीरे एसेट साउथ कोरिया की number one financial services company है। इंडिया में इनके कई सारे म्यूचुअल फंड्स भी हैं जिनमें कई सारे इन्वेस्टर्स इन्वेस्ट भी करते हैं और इनके म्यूचुअल फंड्स काफी अच्छा परफॉर्म भी करते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं।
सो, दोस्तों, डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मैंने इस वेबसाइट का लिंक दे रखा है, आप उस पर से क्लिक करके डायरेक्टली विजिट कर सकते हैं। ये एम स्टॉक का वेब पेज है, यहाँ पर से आप अपना अकाउंट ओपन का जो प्रोसेस है उसको स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पे हमें सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर डालना होगा। मैं अपना मोबाइल नंबर फिल कर देता हूँ। उसके बाद अपना ओटीपी आएगा। ये ओटीपी आएगा कुछ ही मिनट में आपके पास, वो ओटीपी आपको यहाँ पर फिल करना है। ओटीपी फिल करने के बाद ये कंफर्म हो जाएगा। देन इसके बाद इनका जो वॉइस असिस्टेंट है जिसका नाम है मीरा, वो आपसे लैंग्वेज सेलेक्ट करने को बोलेगा। एक इंग्लिश सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर हिंदी सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर उसे स्किप भी कर सकते हैं। तो सबसे पहली बात शायद ये अच्छी लगी कि अकाउंट ओपनिंग के प्रोसेस में इनके पास एक वॉइस असिस्टेंट भी है जो कि आपकी मदद करेगा अकाउंट ओपन करवाने में। तो अभी फ़िलहाल के लिए मैं इसे स्किप करता हूँ और आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर अभी आपको अपना ईमेल आईडी डालना है। ईमेल आईडी डालने के बाद आपको गेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है और आपके ईमेल पे एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर फिल करना है। आप अपने अपडेट्स फोल्डर में या फिर प्रमोशंस फोल्डर में देख लीजिएगा, इसका ईमेल आया होगा। अगर आपको वहाँ भी नहीं मिलता है तब आप एक बार स्पैम फोल्डर में भी चेक कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको इसका ईमेल मिल सकता है। ओटीपी डालने के बाद ऑटोमेटिकली ये कंफर्म हो जाएगा। देन आपको अपना पैन नंबर डालना है। पैन नंबर डालने के बाद ये भी ऑटोमेटिकली कंफर्म हो जाएगा। देन इसके बाद आपको यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है और अपने ये जो डॉक्यूमेंट्स है इसको डिजी लॉकर पे सबमिट करना है या फिर वहाँ से जो केवाईसी डिटेल्स हैं उसे ये फेच कर पाए ताकि आपका जो अकाउंट ओपन का प्रोसेस है उसे कंप्लीट किया जा सके। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद सबमिट कर दीजिएगा। देन इसके बाद आपसे सेल्फी लेने को कहेगा ताकि आपकी आइडेंटिटी वेरीफाई की जा सके। सेल्फी अपलोड करने के बाद आप इस पर कंफर्म कर दीजिएगा। देन इसके बाद यहाँ पर आपको अपना सिग्नेचर करना है। सिग्नेचर करने के बाद आप प्रोसीड कर दीजिएगा और कंफर्म कर दीजिएगा। इसके बाद आपको अपना बैंक अकाउंट ऐड करना है। जब आप अपना बैंक का आईएफएससी कोड डालेंगे तो ऑटोमेटिकली उसकी जो ब्रांच का कोड है या जो डिटेल्स हैं वो सारी की सारी वहां पर आ जाएंगी। इसके बाद नीचे आपको अपना बैंक अकाउंट नंबर डालना है। बैंक अकाउंट नंबर डालने के बाद आप वेरीफाई कर दीजिएगा। फिर ये ऑटोमेटिकली आपके बैंक को वेरीफाई करेगा विद इन फ्यू सेकेंड्स। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा बैंक वेरीफाई हो चुका है और ऑटोमेटिकली न्यू स्क्रीन पे अभी ये रीडायरेक्ट कर देगा। इसके बाद आपको कुछ अपनी बेसिक डिटेल्स सेलेक्ट करनी है, जैसे कि gender, male, marital status, single.
एंड यहाँ पर आपको आपका फादर नेम और रिलेशन वगैरह वो सब फिल करना है। देन आपको यहाँ पे इनकम अपनी सेलेक्ट करनी है और कुछ डिक्लेरेशन एंड देन फिर सेव कर देना है। देन इसके बाद आपको अभी सेव के ऊपर क्लिक करना है। फिर उसके बाद आपको अपना ऑक्यूपेशन सेलेक्ट करना है। देन उसके बाद आपको अपना ट्रेडिंग एक्सपीरियंस सेलेक्ट करना है। देन इसके बाद आपसे नॉमिनी ऐड करने को कहता है, जिसको आप बाद में भी ऐड कर सकते हैं। तो अभी फिलहाल मैं बाद में ऐड करूंगा, इसीलिए अभी इसको मैं नो कर देता हूँ। एंड अगर आपको इसमें अभी फ्यूचर एंड ऑप्शन भी एक्टिवेट करना है तो उसको भी आप एक्टिवेट कर सकते हैं। उसके लिए बस एक डॉक्यूमेंट लगेगा, जैसे कि कैंसिल चेक हो गया या फिर बैंक अकाउंट की स्टेटमेंट हो गई। तो अभी मैं इसमें एक्टिवेट नहीं करना चाहता हूँ, प्रोसेस में आगे बढ़ना चाहता हूँ, तो अभी मैं इसे नो कर देता हूँ। इसको मैं बाद में भी जब चाहें तब एक्टिवेट कर सकता हूँ। अभी मुझे ई साइन करना है आधार कार्ड के थ्रू, तो मैं click here to e sign पे क्लिक करूंगा। यहाँ पर मुझे अपना आधार नंबर डालना है और अपना आधार कार्ड वेरीफाई करना है। देन इसके बाद मैं वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक कर दूंगा। ओटीपी वेरीफाई हो गया है और बस कुछ स्टेप और बस थोड़े से मिनट के अंदर मेरा यहाँ पर अकाउंट ओपन हो गया है। बहुत ही आसान था यहाँ पर अकाउंट ओपन करना। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर मुझे लॉगिन आईडी दी गई है। इसके अलावा आप चाहे तो अपने मोबाइल नंबर से भी लॉगिन कर सकते हैं इनके एप्लीकेशन के ऊपर, और जो पासवर्ड रहेगा फर्स्ट टाइम का वो आपके ईमेल के ऊपर सेंड किया जाएगा।
वेबसाइट पे सारा प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद आपके लॉगिन क्रेडेंशियल्स यानी कि लॉगिन आईडी और पासवर्ड आपके ईमेल पे सेंड कर दिए जाएंगे। ये ईमेल आएगा mstock का, ये आपके स्पैम फोल्डर में आ सकता है, तो स्पैम में एक बार आप चेक कर लीजिएगा। विद इन फ्यू आवर्स ये मेल आ जाता है। या मेरा लॉगिन आईडी पासवर्ड मुझे मिल गया है। चलिए इसको अभी हम इसके जो एप्लीकेशन है mstock का वहाँ पर जाके इसका यूज़ करते हैं और लॉगिन करते हैं।
तो अभी हम लोग चलते हैं, सबसे पहले इसका एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेते हैं। तो अब यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं get it on Google Play पे। तो जब इस पर क्लिक करेंगे तो ये प्ले स्टोर पे जाएगा और वहाँ से आप mstock app डाउनलोड कर सकते हैं। इसको मैंने पहले से डाउनलोड कर रखा है, तो अभी मैं क्लिक करूंगा ओपन के ऊपर।
यहाँ पर सबसे पहले आपको लॉगिन पेज मिलेगा, जहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर और क्लाइंट कोड एंटर करके लॉगिन कर सकते हैं। इसके बाद जो ईमेल के ऊपर आपका ओटीपी आया है या फिर जो पासवर्ड आया है आपको यहाँ पर डालना है। देन इसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ डालना है और लॉगिन के ऊपर क्लिक कर देना है। लॉगिन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपसे न्यू पासवर्ड सेट करने को बोलेगा। यहाँ पर आप अपना नया पासवर्ड सेट कर सकते हैं। पासवर्ड डालने के बाद आप सबमिट पे क्लिक कर दीजिएगा, आपका पासवर्ड सक्सेसफुली चेंज हो जाएगा। फिर कंटिन्यू करके आप इसमें दोबारा से लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन डिटेल्स डालने के बाद आप लॉगिन कर दीजिएगा। देन इसके बाद आपको अपना एम पिन सेट करना है, ताकि आप जब दोबारा से कल या परसों जब कभी भी दोबारा से अपना ऐप खोलेंगे तो बस आपको सिंपल अपना एम पिन डालना होगा और आपका लॉगिन हो जाएगा। आप चाहें तो अभी इसे स्किप कर सकते हैं, मैं अभी इसे स्किप करूंगा और ये हमारे सामने mstock app ओपन हो जाएगा, जहाँ पर सबसे पहले आपको इंडिया की जो की इंडिसेस हैं वो देखने को मिल जाती हैं, यानी कि निफ्टी, सेंसेक्स और बैंक निफ्टी। इसके बाद आपको ग्लोबल इंडिसेस देखने को मिलती हैं, जैसे कि डाउ जोन्स कितना ट्रेड किया है, Nasdaq, S and P and C S E forty, DAX और हैंगसेंग। इसके अलावा यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको पॉपुलर स्टॉक्स देखने को मिल जाएंगे जिन्होंने गेन किया है, या फिर आप लूजर्स देख सकते हैं, या फिर जिनका वॉल्यूम ज़्यादा है उनको देख सकते हैं, या फिर बाई वैल्यू जिनके ज़्यादा है एक्टिव है आप उनको देख सकते हैं। इसके अलावा जो हाईलाइट होती हैं मार्केट की, जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ होती हैं वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। इसके अलावा जो एफ आई आई और डी I I का डेटा होता है तो वो भी आप यहाँ पर क्लियरली देख पाते हैं। इसके एप्लीकेशन में आप नीचे देखें आपको पांच ऑप्शन देखने को मिलते हैं। सबसे पहला आपका ये होम पेज है,
फिर इसके बाद आपको पोर्टफोलियो देखने को मिलता है, जहाँ पर जो भी आप एफएनओ में ट्रेड करते हैं या फिर इक्विटी में ट्रेड करते हैं, जो ओवरऑल आपका प्रॉफिट एंड लॉस होगा वो भी यहाँ पर सिंपल और कितना क्लियर देखने को आपको मिल जाएगा। इसके अलावा सर्च में जा करके आप कोई भी स्टॉक को सर्च कर सकते हैं। चलिए एक स्टॉक सर्च करके देखते हैं कितना जल्दी रिजल्ट आता है और क्या देखने को हमें मिलता है। जैसे कि हमने सर्च किया रिलायंस, यहाँ पर देख सकते हैं रिलायंस के दोनों स्टॉक आ चुके हैं, एक एनएसई और बीएसई दोनों। और कैसे ट्रेड कर रहा है विद इन फ्यू सेकेंड्स जो अपडेट होता है, जब प्राइस अपडेट होता है वो भी क्लियरली वहाँ पर दिख रहा है। चलिए एनएसई का रिलायंस है उसको ओपन करके देखते हैं। इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे या आप चाहें तो यहाँ पे प्लस पे क्लिक कर सकते हैं, तो ये आपके वॉच लिस्ट में ऐड हो जाएगा। यहाँ पर ऑटोमेटिकली सेवन वॉच लिस्ट बनी हुई है, आप जिस भी वॉच लिस्ट में इसको सेव करना चाहें उसमें सेव कर सकते हैं। मैं वॉच लिस्ट वन के अंदर इसे सेव कर देता हूँ। देखिए आ गया है stock added successfully to watch list one. इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आपको इसका चार्ट देखना है या फिर बाय एंड सेल करना है तो डायरेक्टली एक बटन दे रखा है, बस आपको एक बटन के ऊपर क्लिक करना है और अपना बाय का ऑर्डर एग्जीक्यूट कर देना है। और ये देखिए यहाँ पर ये स्क्रीन टिल्ट हो जाती है और ये ट्रेडिंग व्यू का टर्मिनल यूज़ करते हैं ये लोग, और ट्रेडिंग व्यू टर्मिनल का यूज़ करते हुए यहाँ पर रिलायंस का चार्ट आपको देखने को मिल जाता है। चलिए इसे अभी मैं कट कर देता हूँ। अभी नीचे से हम अगर वॉच लिस्ट पे क्लिक करें तो आप ध्यान होगा आपको हमने भी रिलायंस को ऐड किया था, तो वॉच लिस्ट वन में आप देख सकते हैं रिलायंस है। इसके अलावा जो भी ऑर्डर्स आप प्लेस करते हैं वो ऑर्डर सेक्शन में आपको दिख जाएंगे। चलिए इसमें अभी हम लोग एक शेयर बाय करके देखते हैं कि कितना आसान है यहाँ पर शेयर को बाय करना और सेल करना। इसके लिए अभी हम ऊपर से तीन डॉट पे क्लिक करेंगे और सबसे पहले इसमें हम अपना पैसा ऐड करेंगे। तो हम डायरेक्टली क्लिक कर देंगे फंड ट्रांसफ़र के ऊपर और यूपीआई मीडियम से हम इसमें ऐड कर लेंगे। तो दोस्तों अभी हमने यहाँ पर थाउजेंड रुपीज़ ऐड कर लिए हैं। आप देख सकते हैं ऊपर अवेलेबल टू ट्रेड में थाउजेंड रुपीज़ दिखा रहा है। चलिए अभी बैक करते हैं और एक शेयर को हम लोग बाय करते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम लोग बाय कर लेते हैं आई ई एक्स को। तो सर्च के ऊपर जाएंगे और यहाँ टाइप करेंगे आई ई एक्स और ये आई ई एक्स का एन एस ई का शेयर आ जाएगा। अभी हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं और सिंपली बाय के ऊपर क्लिक कर देंगे। आपको कितनी क्वांटिटी बाय करनी है आप उसको फिल कर सकते हैं। यहाँ पर अभी हम थ्री क्वांटिटी बाय कर लेते हैं एट मार्केट प्राइस, ठीक है। और यहाँ पर मैं सिंपल बाय के ऊपर क्लिक कर दूंगा और ये मेरा शेयर बाय हो जाएगा। देख सकते हैं आप कितना आसान है इसमें किसी भी शेयर को बाय करना। ये हमारा ऑर्डर प्लेस हो चुका है। व्यू ऑर्डर्स में जाएंगे तो ऑर्डर एग्जीक्यूट हो चुका है, इसीलिए पेंडिंग सेक्शन में कुछ भी नहीं है। एग्जीक्यूटिव में जाएंगे तो आप देख सकते हैं आई ई एक्स हमारा कम्प्लीटली बाय हो चुका है। अभी अगर आपको इसे सेल करना है तो आप सेल के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। एंड यहाँ पर अभी कोई भी हमने ऑर्डर प्लेस नहीं किया है। चलिए एक ऑर्डर प्लेस करते हैं। आई ई एक्स के जो हमने तीन शेयर बाय किए हैं एन एस ई पे, उन्हीं को सेल करते हैं। इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे और फिर सेल के ऊपर क्लिक कर देंगे, ये सेल का डैशबोर्ड आ जाएगा। क्वांटिटी हम यहाँ पर थ्री डाल देते हैं और इसे मार्केट प्राइस पे ही सेल कर देते हैं। मार्केट पे क्लिक करेंगे, देन सेल के ऊपर हम क्लिक कर देंगे। ये हमारा ऑर्डर सक्सेसफुली हमने प्लेस कर दिया है। व्यू ऑर्डर पे जाएंगे तो अभी भी आप देख सकते हैं पेंडिंग में कुछ नहीं है क्योंकि ये एग्जीक्यूट हो चुका है। तो ये देखिए सेल पे आप देख सकते हैं ये हमने सेल कर दिया है थ्री शेयर, और बाय के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये आप देख सकते हैं बाय के ऊपर। आपने देखा होगा कई ऐसे ऐप्स हैं जहां पर पेंडिंग और एग्जीक्यूटेड एक साथ शो करते हैं, लेकिन mstock app पर आप देख सकते हैं पेंडिंग और एग्जीक्यूटेड दोनों ही अलग-अलग इन्होंने ऑप्शन दे रखे हैं, जहां पर आप क्लियरली देख पाते हैं कौन सा ऑर्डर अभी पेंडिंग में है और कौन सा एग्जीक्यूट हो चुका है। इसके अलावा अगर आपको सारे ऑर्डर देखने हैं एक साथ तो ऑल के ऊपर क्लिक करके आप सारे ऑर्डर देख सकते हैं। इसके अलावा आपको देखना है अगर कि सिर्फ हमने बाय जो ऑर्डर प्लेस किए थे वो क्या है, तो आप बाय के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर से आप आराम से देख पाएंगे। इसके बाद अगर आपने जानना है कि आपने सेल ऑर्डर कौन से प्लेस किए थे तो आप सेल के ऊपर क्लिक करके सेल के सारे ऑर्डर्स देख सकते हैं। इसके अलावा जो आपके इक्विटी के ऑर्डर्स थे, फ्यूचर के ऑप्शन ऑर्डर थे और जो ऑप्शंस के ऑर्डर थे वो भी आप यहाँ पर से देख सकते हैं।
Investments in securities markets are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.
तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो के रिगार्डिंग या फिर स्टॉक मार्केट के रिगार्डिंग आपका कोई भी सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स से मुझसे पूछ सकते हैं, आपको उसका रिप्लाई जरूर मिलेगा। जाते जाते वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर दबाइएगा ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
Markets are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.